Andhra Pradesh के तिरुपति बालाजी मंदिर में प्रसाद के रूप में मिलने वाले लड्डू में जानवरों की चर्बी होने की खबर सामने आई थी। तेलुगु देशम पार्टी द्वारा दावा किया गया है कि तिरुमाला वेंकटेश्वर मंदिर में चढ़ाए जाने वाले तिरुपति लड्डू बनाने में इस्तेमाल होने वाले घी में बीफ टैलो, लार्ड और फिश ऑयल सहित कई घटिया सामग्री है। दरअसल ये आरोप एक लैब रिपोर्ट के आधार पर लगाया गया है, जहां तिरुपति लड्डू के सैंपल को जांच के लिए भेजा गया था। ये विवाद 18 सितंबर को उस समय सामने आया जब आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने आरोप लगाया कि पिछली जगन रेड्डी की सरकार ने तिरुपति लड्डू बनाने में घटिया सामग्री और पशु वसा का इस्तेमाल किया था, जिसके बाद जगन रेड्डी की सरकार ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया। लैब रिपोर्ट में तिरुपति लड्डू के नमूनों में फॉरेन फैट के रूप में बीफ टैलो, लार्ड और फिश ऑयल पाए गए हैं। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं बीफ टैलो और लार्ड क्या है। बीफ टैलो गायों के फैटी टिश्यू से निकाले गए फैट होते हैं। टैलो को मांस से अलग की गई चर्बी को गर्म करके और पिघला कर बनाया जाता है, जो लिक्विड रूप में बदल जाता है और कमरे के तापमान पर ठंडा होने पर एक लचीली मक्खन जैसी ठोस पदार्थ बन जाता है। वहीं बीफ टैलो के हेल्थ पर प्रभाव मिले जुले हैं। इसमें सैचुरेटेड फैट की अधिक मात्रा होती है, जो दिल के रोग और कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का खतरा होता है। अब बताते हैं आपको कि लार्ड क्या है। लार्ड एक मुलायम क्रीम जैसा सफेद ठोस वसा होता है, जिसकी बनावट मक्खन जैसी होती है। इसे घरेलू सूअरों के फैटी टिश्यू को पिघलाकर या रेंडरिंग करके बनाया जाता है। लार्ड का इस्तेमाल खाना पकाने के लिए किया जाता है, जैसे तलने, भुनने और पकाने में। लार्ड के स्वास्थ्य प्रभाव की बात करें तो ये आपके दिल को बीमार करता है और वजन भी बढ़ाता है। फिलहाल हमारी इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।